नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Parikshita Academy. और हमारी एमपीपीएससी की जर्नी में आज हम आपसे कुछ शेयर करना चाहेंगे, कुछ खास जो हमारी प्रिपरेशन के लिए काफ़ी ज़रूरी है, स्पेशली वो एस्पिरेंट्स जो इस दिशा में, इस राह में नए हैं या जिन्हें गाइडेंस नहीं मिल रहा है या जो स्पेशली कोचिंग नहीं जा रहे हैं। सो गाइस, हम यहाँ पर आज क्या बात करने वाले हैं, तो आप देख सकते हैं कि राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा यानी कि MPPSC pre का सिलेबस हमारे सामने है और डेफिनेटली हम बात करने वाले हैं आज स्पेशली यूनिट वन से संबंधित बुक्स लिस्ट के बारे में। यूनिट वन ही हमने क्यों सिलेक्ट करी है, इसका जवाब आपको मिल जाएगा, क्योंकि वीडियो अगर हम सबका कवर करते हैं तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। और यूनिट वन का अगर आपको पसंद आता है तो आप हमें फीडबैक दीजिएगा, तो हम जो है नेक्स्ट यूनिट का भी लेकर आएंगे। वैसे तो इससे संबंधित समय समय पर हम वीडियो डेफिनेटली अपलोड करते ही हैं और यूट्यूब पर आपको उसको इसका ढेरों कंटेंट भी मिल जाएगा, लेकिन ये यूनिट हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे मध्य प्रदेश को एक कवर कर रही है और एमपीपीएससी उसी का ही एग्ज़ाम है। चलिए दोस्तों, तो आप समझ गए होंगे हम क्या कह रहे हैं, लेकिन हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं उसके पहले आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप हमारे इस वीडियो में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अंत तक देखें और पूरा बताएं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको फिर से एक माइंड सेट कर देते हैं, दिमाग में एक बात डाल लेते हैं कि एक्चुअली में हम ये चीज़, ये बातें क्यों कर रहे हैं और क्यों बुक्स एक दूसरे से कनेक्ट रहेगी और हमें ऐसा क्यों करना चाहिए। तो इसका जवाब है ये, एमपीपीएससी हम सभी जानते हैं तीन लेवल का एग्ज़ाम है, प्री, मेंस और इंटरव्यू। Then इसमें फाइनली हम जो है सिलेक्ट हो जाते हैं और जो भी पोस्ट रहती है उसको प्राप्त कर लेंगे। कुछ स्टूडेंट्स इसमें से ऐसे होते हैं, इनफैक्ट मानिए कि जो भी पीएससी के एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे हैं उनमें से नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट यही सो, सोचते हैं कि पहले हम प्री देख के देखते हैं, इसमें होता है तो हम मेंस की तैयारी करेंगे और इंटरव्यू की होंगे। और टेन परसेंट ऐसे हैं जो इन्वर्स चल रहे हैं, वो अर्थात वो मेंस की प्रिपरेशन पहले कर रहे हैं, सब कुछ पहले याद कर रहे हैं, फिर प्री का कर रहे हैं, डेफिनेटली सिलेक्ट हो रहे हैं क्योंकि बहुत कम समय मिलता है मेंस के लिए, अगर अभी कुछ दो तीन सालों से ज़्यादा समय मिल गया, अदरवाइज इतना नहीं मिलता है, और फिर इंटरव्यू। तो यहाँ पर एक्चुअल में हमारा जो सिलेबस है, आयोग ने जो डिज़ाइन किया हुआ है, उसमें प्री और मेंस में बहुत सारी चीज़ें कॉमन हैं, ठीक है। अब हमारा इसका समझने का मोटो ये है कि आप अपना माइंडसेट ये करके रखिए कि हमें एग्जाम में सिलेक्ट होना है तो तीनों लेवल से गुजरना है, यानी कि हमें केवल प्री का नहीं पढ़ना है, चाहे सिलेक्शन हो या ना हो, हमें उसके साथ साथ मेंस का भी करना है। तो यहीं पर हमने एक इस यूनिट को जो हम कवर कर रहे हैं प्री की, टारगेट हमारा फिलहाल अभी प्री है, लेकिन इसके साथ साथ हम मेंस को भी कवर कर लेंगे, जिससे कि यहाँ पर ये जो कंटेंट है हमारा और बेटर हो जाएगा, बहुत बेहतर हो जाएगा। तो समझ गए होंगे। तो चलिए हम यूनिट वन की चर्चा करते हैं। अगर हम यूनिट वन की बात करें तो इसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं, ठीक है, आप सबके पास होगा, अदरवाइज अवेलेबल है, आप एमपीपीएससी की वेबसाइट पर हम देख सकते हैं।
तो ये बिंदुओं को अगर हम समझें तो टोटल आठ पॉइंट है, लेकिन आठ से भी ज़्यादा है, जैसे कि मध्य प्रदेश के इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएँ, जो भी फेमस फेमस है, प्रमुख राजवंश, स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का योगदान, मध्य प्रदेश की प्रमुख कलाएं एवं स्थापत्य कला, मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजातियाँ एवं बोलियाँ, मध्य प्रदेश के प्रमुख त्यौहार, लोक संगीत, लोक कलाएँ, लोक साहित्य, मध्य प्रदेश के प्रमुख साहित्यकार, इनकी कृतियाँ, मध्य प्रदेश के प्रमुख धार्मिक एवं पर्यटन स्थल और मध्य प्रदेश के प्रमुख जनजातीय व्यक्तित्व। तो ये सारी बातें हैं, ठीक है। अब इसी प्रकार हम पहले इसी यूनिट को कवर कर रहे हैं, यूनिट फर्स्ट को कवर करेंगे, लेकिन हमारे पास जो सिलेबस है इसमें हम आपको मेंस की भी एक झलक दिखा देते हैं कि हम मेंस का यहाँ पर इसमें क्यों इंक्लूड कर रहे हैं। तो ये हमारा मेंस का सिलेबस है। मेंस का जो पेपर वन है उसका पार्ट जो ए है उसमें स्पेशली जो फोर्थ और फिफ्थ यूनिट है वो हमारे मध्य प्रदेश से संबंधित है, और जो यूनिट वन में हमने जो कंटेंट देखा है वो यही है। दैट मीन अगर हम इसको बहुत अच्छे से करते हैं तो ऑटोमेटिकली प्री कवर हो जाएगा, और प्री में इसके साथ ही उसको कवर कर लेते हैं तो जब मेंस के प्रिपरेशन करेंगे तो हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो, अब हम बात करते हैं मुद्दे की, वो है Book List के बारे में। तो Book List की अगर हम बात करें तो हम यहाँ पर जो आपको बता रहे हैं, पहले हम बात करते हैं मेंस के अकॉर्डिंग। तो ये है यूनिट फोर्थ है, तो ये है हमारे पास निर्माण आईएएस की मेंस के संदर्भ में यूनिट फोर्थ वाली बुक। इसमें ये सारा जो अभी हमने उधर आगे देखा है, मध्य प्रदेश की प्रमुख कलाएं, स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का योगदान, कला के जितने भी प्रारूप है, चित्रकला, ड्राइंग या फिर पर्यटन, सब कुछ काफ़ी डिटेल में दे रखा है, कंटेंट काफ़ी अच्छा दे रखा है। इतनी मोटी बुक है तो समझ जाइए एक ही बुक में आपको यूनिट इतनी इजीली नहीं मिलेगी, ठीक है। तो हम अगर ये कवर करते हैं तो इसके साथ साथ आप समझ जाइए फोर्थ के लिए यूनिट ये है तो हमारा प्री का ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा। देन इसके बाद है यूनिट फिफ्थ के लिए फिर से निर्माण आया इसकी, इसमें दे रखा है मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतें। अगर हम स्पेशली गोंडवाना, बुंदेली, बघेली, होलकर, सिंधिया, भोपाल को बहुत अच्छे से कर लेते हैं तो डेफिनेटली ये हमको हेल्प करेगा। जैसा कि हम देख सकते हैं सिलेबस में दे रखा है प्रमुख राजवंश, तो ये जो प्रमुख राजवंश है पूरी यूनिट फिफ्थ हमको मेंस में दे रखी है, तो इसको हमें काफ़ी डिटेल में पढ़ना रहता है क्योंकि पीएससी क्वेश्चंस कहीं से भी पूछ लेता है। तो यहाँ पर आप बात क्लियर हो गई होगी कि ये वाली बुक और ये वाली बुक को हमें यहाँ पर डेफिनेटली पढ़ना ही है, तो इससे कवर हो जाएगा। अगर आप बोलते हैं कि अगर आपके पास कोई और बुक भी है तो को तो भी कोई बात नहीं, ये हमारा व्यू है इसलिए हमने यहाँ पर बुक बताई। यहाँ पर ये निर्माण है इसकी बुक है, इसके अलावा आकार I S, Mahavir publication, ढेरों बुक्स मार्केट में अवेलेबल है यूनिट वाइज। आपको क्या करना है, अगर आपके पास इससे के डिफरेंट कोई बुक है तो भी कोई बात नहीं, आपको मेंस का कवर करना है, ऑटोमेटिकली ये चीज़ें यहाँ पर कवर हो जाएगी। तो ये दो स्पेशली बुक हमने यहाँ पर देख ली, ठीक है। अब हम यहाँ पर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बुक आपके सामने शेयर करना चाहेंगे, वो है ज्ञान संपदा मध्य प्रदेश के संदर्भ में। मध्य प्रदेश हिंदी ग्रंथ एकेडमी की ये बुक है और ये बुक क्यों ज़रूरी है तो हम उसके बताते हैं आपको। इसका प्रीव्यू जो है हम लेकर आएंगे। पहली बात तो कि इसमें जो कंटेंट है, इसमें जो मटेरियल है, हमको मैक्सिमम बुक में नहीं मिले। हालांकि इसका बुक का जो पैटर्न है थोड़ा सा कहीं ना कहीं कंफ्यूज करता है, शुद्ध हिंदी भाषा में है। उसके अलावा कुछ चीज़ें जो है रिपीट हो चुकी है, कोई क्रम नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इम्पोर्टेंट है तो उसका हम प्रश्न आपको एकदम डायरेक्टली एक क्वेश्चन से देते हैं, ठीक है। एक्चुअल में ये हमने यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ, जब इसको पहली बार मैंने पढ़ा था तभी इसको हाईलाइट कर लिया था। दुनिया का पहला विज्ञापन, तो मंदसौर जो अभिलेख है इसके बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। मंदसौर का जो अभिलेख है वहाँ पर बुनकर तेली श्रेणी रेशमी वस्त्रों का उल्लेख है, जिसको दुनिया का पहला विज्ञापन बोलते हैं। यहाँ पर हम इसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे जब इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो। अब ये का यही क्वेश्चन जो है MPPSC pre 2021 के एग्जाम में आया, दुनिया का पहला विज्ञापन। चलिए तो क्वेश्चन पेपर भी हमारे सामने है। ये था क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा अभिलेख विश्व के प्रथम विज्ञापन के तौर पर जाना जाता है। ये एमपीपीएससी 2021 का क्वेश्चन है, जो दसपुर अभिलेख है, ये मंदसौर अभिलेख भी इसको कहते हैं। तो ये ऑप्शंस थे, उसका सही जवाब था दशपुर अभिलेख। अब ये वाला क्वेश्चन जनरली जो है हमें मैक्सिमम बुक्स में नहीं मिला है, और यहाँ तक कि निर्माण है इसकी बुक में भी हमने फिलहाल ये नहीं पढ़ा है, ये हमें इसी में मिला है। और डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन आए हैं और ऐसा माना जाता है हिंदी अगर आ, किसी दो तीन क्वेश्चन में मतभेद हो तब भी आयोग इसी को जो है सही मानता है। तो इसका जो कंटेंट है बहुत बढ़िया है और इसमें जो दिया है मान के चलते हैं हम कि एग्ज़ाम में आने के चांसेस होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं पेपर भी हमने दिखा दिया आए हैं, ठीक है, आप इसको देख सकते हैं। लेकिन अगर इसमें हम सारे पॉइंट की बात करेंगे, सारे अगर हमने उस बुक को पढ़ा और इस बुक को देखेंगे तो हमें इसमें बहुत कम लगता है कि नहीं इसमें सारे फैक्टर नहीं दिए हुए, लेकिन जो दिए हुए हैं वो पढ़ना अपने आप में बहुत ज़रूरी है। तो हमने यहाँ पर इसकी बातें शेयर करी और अगर इस जो बुक है इसका रिव्यू हम लेकर आएंगे, इसमें स्पेशली जो है दस की दस यूनिट दे रखी है, जो प्री की दस यूनिट है सभी के बारे में दे रखा है, लेकिन बहुत कम कम दे रखा है। ऑनेस्टली इसमें से हम बाकी सारी चीज़ को कवर नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ मध्य प्रदेश को ज़रूर हम इसमें से रिफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप ये चीज़ें कर लेते हैं तो पूरी यूनिट कवर हो रही है, क्योंकि मेंस में जो फोर्थ और फिफ्थ यूनिट है वो सब कुछ यहाँ पर आ जाएगी, सब कुछ कवर हो जाएगा और एक भी, एक ही बुक में सारा कंटेंट नहीं मिलता है। जैसे कि अगर हम बात करें प्रमुख साहित्यकार उनकी कृतियों की या फिर प्रमुख संगीतकार की उनकी कृतियों की, तो अगर इस, इन बुक में कुछ है कंटेंट तो वो हमें जो है ज्ञान संपदा में से लेना ही पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो कंटेंट है वो इसमें नहीं है और इसमें इसमें जितना कंटेंट है वो इसमें नहीं है, तो कहीं ना कहीं हमें दो तीन बुक्स को रिफ़र करना ही पड़ता है, ठीक है, वो बहुत ज़रूरी है। बाकी अगर ये बुक आपके पास नहीं है और अगर आपके पास मुकेश माहेश्वरी की बुक है तो भी ठीक है, इसमें भी काफ़ी जो है सिस्टमेटिक दे रखा है, ठीक है, सिस्टमेटिक दे रखा है, लेकिन हमारा प्री टारगेट नहीं, हमारा टारगेट मेंस भी है, ठीक है। तो ये यूनिट इतनी जो है काफ़ी है। तो हमने इम्पोर्टेंस समझाया कि इसका क्यों हम ऐसा करना, हमें करना चाहिए, हमें बैक टू बैक आगे बढ़ना है। तो आज के वीडियो में हमने केवल यूनिट वन की बात करी। आप बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा, क्या आप हमारी इस बात से सहमत हैं या फिर आपकी कोई सजेशन जो हम हमारी प्रिपरेशन में ले पाएँ, एक्सेप्ट कर पाएँ, जैसे हमने शेयर करा आप हमसे शेयर करें। तो बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। Have a nice day and thanks for watching and best of luck for our exam.